आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutio पाओ। Download now.
Question में हमें दिया है कि amount of ammonium sulphate in grams कितना होगा जिसे हम ऐड करेंगे 500 ml 0.2 molar NH4OH में, NH4OH में, तो सो that हमें सॉल्यूशन मिले जिसका pH है 9.35। Given है pKa अमोनियम का 9.26, pKb NH4OH का 14 माइनस pKa of ammonium. ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले जो Given है इन्फॉर्मेशन वो क्या है, Given है volume of NH4OH is equal to 500 ml, molarity कितनी दी हुई है NH4 molar, ठीक है, पे pH is equal to 9.35, pKa NH4 positive ये हमें दिया हुआ है 9.26 और pKb of NH4OH ये हमें दिया हुआ है 14 माइनस pKa of ammonium जो कि है 9.26, तो ये कितने बराबर हो जाएगा 4.74। ठीक है, अब हमें pH दिया हुआ है 9.35, तो pOH क्या होगा 14 माइनस 9.35, क्योंकि pH प्लस pOH कितना होता है 14, तो ये हो जाएगा यहाँ से 4.65। ठीक है, अब हमें पता है अगर हम बात करेंगे NH4 whole twice SO4 की, तो ये हमें 2NH4 positive and SO4 2 minus देगा। मतलब अगर हमारे पास 1 मोल अमोनियम सल्फेट है तो ये मुझे 2 मोल्स NH4 positive देगा। ठीक है, अगर मेरे पास सपोज NH4 whole twice SO4 की कॉन्सेंट्रेशन है या मेरे पास है सपोज इसके x मोल्स, तो NH4 positive के कितने हो जाएंगे 2x मोल्स ये हो जाएंगे। ठीक है, अब हमको कॉन्सेंट्रेशन ऑफ NH4OH कितनी दी हुई है यहाँ पे, ये हमें दी हुई है 0.2 मोल्स पर लीटर, राइट, ओके। तो अब हमारे पास हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है यहाँ पे कि कितना amount of NH4 whole twice SO4 हमें ऐड करना पड़ेगा। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग जो है यूज़ कर रहे हैं NH4OH and NH4 whole twice SO4, मतलब हम लोग यूज़ कर रहे हैं एक वीक एसिड और उसका सॉल्ट विद स्ट्रॉन्ग, हम लोग यूज कर रहे हैं वीक बेस, सॉरी हम लोग यूज कर रहे हैं weak base and salt of weak base with strong acid, ठीक है। तो ये केस किसका है? ये केस है basic बफर का। और basic बफर के केस में जब हम लोग पीओएच फाइंड करते हैं तो हम अप्लाई कर सकते हैं हेंडरसन हेजलबैक इक्वेशन, जिसका फॉर्मूला होता है pKb plus log concentration of salt upon concentration of base, ठीक है। तो यहाँ पे पीओएच हम लोग निकाल चुके हैं, पीओएच कितना था? 4.65। pKb भी हम निकाल चुके हैं जो कि था 4.74 प्लस लॉग सॉल्ट के कॉन्सेंट्रेशन, क्योंकि यहाँ पे सॉल्ट में अमोनियम है तो ये कितनी हो जाएगी? 2x डिवाइडेड बाय बेस क्या है हमारे पास यहाँ पे NH4OH, उसकी कॉन्सेंट्रेशन कितनी है? 0.2, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग सबसे पहले x के लिए सॉल्व करेंगे, तो ये हो जाएगा यहाँ से minus zero point zero nine is equal to log two x upon zero point two, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग एंटी लॉग लेके x के लिए सॉल्व करेंगे तो x आ जाएगा यहाँ से zero point zero eight one moles per litre. लेकिन हमसे क्या पूछा है? हमसे मोल्स नहीं पूछा है, हमसे पूछा है कितनी ग्राम ऐड किया जाए, ठीक है। तो हमारे पास कॉन्सेंट्रेशन है 0.081 मोल्स पर लीटर, मतलब हमें पता है जो कॉन्सेंट्रेशन है वो होता है equal to number of moles divided by volume, okay. होती है लीटर में। अगर ये वॉल्यूम मेरे पास एमएल में है, क्योंकि मुझे क्वेश्चन में पता है 500 ml दिया हुआ है, तो मुझे इसे 1000 से डिवाइड करना पड़ेगा, तो ये यहाँ पे आके मल्टीप्लाई हो जाएगा और ये वॉल्यूम है ml में, ठीक है। अब मोल्स को हम क्या लिख सकते हैं? मोल्स को हम लिख सकते हैं Given mass upon molecular mass लिख सकते हैं, ठीक है। तो concentration is equal to given mass upon molecular mass into thousand volume in ml, ये हमारा इसका फॉर्मूला हो जाएगा, ठीक है। कॉन्सेंट्रेशन कितनी है? 0.081। Given मास मुझे कैलकुलेट करना है, मॉलिक्यूलर मास मैं कंसिडर करूंगी तो मॉलिक्यूलर मास होगा, तो molecular mass of NH4 whole twice SO4 calculate करेंगे तो नाइट्रोजन का कितना होता है 14 प्लस 4 हाइड्रोजन का इंटू 2 प्लस 32 सल्फर का प्लस 16 इंटू 4, तो ये आ जाएगा 132 ग्राम पर मोल, ठीक है। तो मॉलिक्यूलर मास हो जाएगा 132 into thousand divided by 500। तो यहाँ से Given मास हम कैलकुलेट करेंगे तो इसको सॉल्व करने पे ये 2 से, ठीक है, Then Given मास होगा point zero eight one into one thirty two divided by two, तो ये सॉल्व करने पे आएगा 5.35 ग्राम्स, ठीक है। तो हम आंसर्स देखें, ऑप्शंस देखें, तो फर्स्ट ऑप्शन में हमें दिया हुआ है 5.35 जो कि हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, बाकी ऑप्शंस जो हैं वो गलत हो जाएंगे। Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।